कई बार आपने देखा या सुना होगा कि किसी किसी नौजास इसू की आँख से ज्यादा पानी आता रहता है और कई बार तो पानी के साथ साथ कीचर भी आता रहता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कई बार नौजास हीसु में नेजोर लक्राइमल डक्ट यानि आसु वाली नली जर्मजात ब्लॉक होती है या कई बार यह जो रास्ता होता है बहुत पतला होता है जिसकी बज़ा से बच्चे की आँख से पानी निकलता रहता है इस वीडियो में मैं डिमास्टिट करूंगा नेजोर लक्राइमल डक्ट यानि आसु वाली नली को मसाज करके कैसे ओपन करना है इसमें लीडिल फिंगर को जहांब आँख की दुनवें ओपन हो रहे हैं कि इधर से इधर से और इदाश्याओ यदो पटो आहिसे सोफेलियो फोन नन्ह Mechan में उसन कर fragman मौंसने स्याव्यक्त अंहिए सबुर्ब्र मुम्एंट करते हुए इसी नीचे के तरफ लाना और आंगल आप नूस के तरफ लाना है कभी तरफ आइबाल बने लगाना और जो प्रिसर लगाएंगे आँ कितरों प्रिसर न लाएं के ना कितरों प्रिसर लगा नुरा में पानोगे च्छाह करें प्रेंस इसके घर परकर क्रोंगे मसाज करने से पहले हाथ अच्छे से धोले, बैंगल, रिंग या कोई भी अर्णामेंट हो तो उससे निकाल ले अपने लिटिल फिंगर को लेक्राइमल ग्लैंड और जहां पर दोनों डक्ट मिल रही है उस पर रखना है और नाक की तरफ ना तो बहुत ज़्यादा और ना ही बहुत कम प्रेसर लगाना है मोडरेट एमाउंट में प्रेसर लगाते हुए सरकुलर मसाज करना है फिर फिंगर को नीचे की तरफ मूब करते हुए एंगल आप नोज की तरफ जाना है इसी तरफ दोनों साइड में करना है फिर फिंगर को नीचे की तरफ स्लाइड करते हुए एंगल आप नोज की तरफ लाना है मसाज करते समय कभी भी प्रेसर आई बॉल पर नहीं लगाना है हमेशा प्रेसर जहां पर डक्ट मिल रही है वहां पर लगाना है और हमेशा प्रेसर आँख की तरफ नहीं नाख की तरफ लगाना है और फिंगर को धीरे धीरे एंगल आप नोज की तरफ लाना है आप एक दिन में 5-6 टाइम मसाज कर सकते हैं और एक साइकल में 6 बार सरकुलर मसाज करना होता है परेंस धहर रखें क्योंकि नेजोलक्राइमर डेक्ट धीरे-धीरे ओपेन होती है 99% बच्चों में आसुनली 6-7 मन्त में कम्पलीट ओपेन हो जाती है इसलिए आप रेगुलर बेसिस पर मसाज करते रहें क्योंकि फिसे कव्स के सिंस्ग करती है करेंदा न० रहाओ एटानy क्योंग घर्कार्ण सब्पड़ falarन्स क्योंकि लाओें कि यavoir उत्सके हूः कर्ला प्सक्ति क्यों